क्या मेरे भाई लोग सब बढ़िया? यार मुझे ना एक बात बताओ, क्या तुम्हारा कोई एक ऐसा दोस्त है जिससे मान लो किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक में डिस्कशन चल रहा होता है, या मान लो तुम गपशप मार रहे हो उस बंदे के साथ, फिर अचानक से उसी वक्त पे एक लड़की आती है जो कि तुम दोनों के मान लो पहचान की है। जैसे ही वो लड़की तुम दोनों के बीच में आई, भाई साहब जैसे तुम्हारे दोस्त के अंदर का शाहरुख खान जाग गया हो अचानक से, उस बंदे के अंदर का कॉमेडियन जाग गया हो। अब वो बंदा क्या करेगा, अपना पूरा फोकस लगा देगा उस बंदी पे लाइन मारने में और तुमको कंप्लीटली इग्नोर कर देगा, और जबकि लड़की उसको दो कौड़ी का भी भाव नहीं दे रही होती है। तो इस टाइप का हरकत करने वाले इंसान को अपन बोलते हैं दोस्त सिम्प। क्या? सिम्प, जो कि एक इंटरनेट स्लैंग टर्म है। तो सिम्प का मतलब होता है दोस्तों वो बंदा जो ना लड़कियों को खुश करने के चक्कर में, लड़कियों को इंप्रेस करने के चक्कर में, लड़कियों के साथ सोने के चक्कर में, या बोल सकते हो लड़कियों का दिल जीतने के चक्कर में एक कुत्ता बन जाता है, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट की मां बहन एक कर देता है, जबकि लड़की उसको दो कौड़ी का भी भाव नहीं दे रही होती। उसकी इन हरकतों पे फीमेल जो है, लड़की जो है, कोई कंट्रीब्यूशन नहीं दे रही है, कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रही है। अगर दे भी रही होगी थोड़ा बहुत तो काइंड ऑफ उसको झेल रही है। तो इस टाइप के हरकत करने वाले बंदे को आप बोल सकते हो दोस्तों सिम्प। Got it. तो अब बात करते हैं दोस्तों कुछ हरकतों के बारे में जिनको देख के काइंड ऑफ हिंट मिलता है कि सामने वाला इंसान सिम्प है, simping कर रहा है। सोशल मीडिया में लड़का लड़की के बीच में बात हो रहा है, यह लड़की पांच घंटा लगा रही लड़के को रिप्लाई देने में, बिजी ना होते हुए भी। क्या पता चल रहा है इससे कि साफ साफ लड़की को इंटरेस्ट नहीं है लड़के से बात करने में, जबकि लड़का जैसे लड़की का मैसेज रिसीव किया फट से टाइप करने में लगा है। क्या ये कर रहा है ना सेल्फ रिस्पेक्ट की अपनी माँ बहन, उसको नहीं पसंद बात करना, तुम भी मत करो। वो पांच घंटा लगा रही तुमको रिप्लाई देने में, तुम दस घंटा लगाओ यार, एज सिंपल एज that. इसके अलावा कोई दूसरा उदाहरण देखते हैं। कोई बंदा किसी लड़की को पचास बार प्रपोज कर चुका है, जबकि हर बार लड़की उसको मना करती है, इस बार भी मना करेगी ये पता है लड़के को, फिर भी उसके पीछे पड़ा हुआ है, लाइक प्लीज मान जाओ ना यार, प्लीज मान जाओ ना, गर्लफ्रेंड बनने के बाद जो चाहोगी वो ला के दूंगा, इस टाइप का हरकत कर रहा है, उसके पीछे पड़ा हुआ है। तो ये काइंड ऑफ simping हो गया दोस्त। इसके अलावा जरूरी नहीं ना कि हमेशा जो बंदा simping कर रहा है वो सिंगल हो, हो सकता है रिलेशनशिप में रहते हुए भी कोई बॉयफ्रेंड simping कर रहा होता है, लाइक अपनी गर्लफ्रेंड का कुत्ता बना हुआ है, उसका पिल्ला बना हुआ है, उसका नौकर बना हुआ है, मुझे छोड़ के मत जाना बेबी प्लीज, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह पाऊंगा, इस टाइप का हरकत कर रहा है, तो ये भी simping हो गया दोस्त। अब मजे की बात यह है दोस्तों कि जरूरी नहीं कि हमेशा सिम्प एक लड़का ही हो, भले मैंने डेफिनेशन एक लड़के के पॉइंट ऑफ व्यू से दिया हो, लेकिन कई मौके पे लड़कियां भी simping करती हैं दोस्त। तो अब देखते हैं दोस्तों कि आप सिम्प को किस सेंटेंस में कैसे इस्तेमाल कर सकते हो। My God Lalit is such a simp. मेरा एक दोस्त है, मैं उसको प्यार से लवली ललित बुलाता हूं, तो वो ना अंतिम लेवल का, भयंकर लेवल का simping करता है। उसके सुबह की शुरुआत कैसे होती है तुमको पता है, एक हाथ में चाय, एक हाथ में मोबाइल, और मोबाइल में वो क्या करेगा, वही दो तीन लड़कियां जो उसको दो तीन साल से रिजेक्ट करते आ रही हैं उनको nice DP nice DP nice DP messages करेगा, मूवी पे चले क्या, जबकि उसको पता है कुछ हाथ नहीं लगने वाला, उसके बावजूद। तो ये हो गया दोस्तों, इस तरीके से आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो जाते जाते ना मैं बस एक ही बात बोलना चाहूंगा दोस्त, Remember, there are plenty more fish in the sea. Mind you, there are plenty more fish.
एक नहीं तो दूसरी सही, किसी बंदी को प्रपोज की, वो अगर मना कर दी तो दोबारा जिंदगी में कभी उसको मुड़ के मत देखो दोस्त, उस नजर से। Got so that is it for today, let's go today.